Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, इस वक्त हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे सर हैं और इनसे हम बातचीत करेंगे शिवहर सीट को लेकर। देखिए, शिवहर सीट पर इस बार जो है दोनों ही दलों से कैंडिडेट जो है बदल गए हैं। शिवहर सीट जो है पहले बीजेपी के खाते में हुआ करती थी, रमा देवी वहां से सांसद हुआ करती थी, लेकिन इस बार वो जेडीयू के खाते में सीट गई और वहां से लवली आनंद जो है वो उम्मीदवार बनी है। वही दूसरी तरफ अगर महागठबंधन की बात करें तो चर्चाएं थी कि वहां से रमा सिंह यानी कि लवली आनंद वर्सेज रमा सिंह का ये राजपूत वर्सेज राजपूत का मुकाबला हो सकता है, लेकिन लालू प्रसाद यादव ने वहां से रमा सिंह को न देखकर रितु जायसवाल को अपना उम्मीदवार बनाया है। अब चुनाव जो है दो महिला उम्मीदवारों के बीच है, वहां पर बनिया वर्सेज कह सकते हैं वैश्य वर्सेज राजपूत के बीच की वहां पर लड़ाई है। लालू प्रसाद यादव ने, हम आपसे जानना चाहेंगे, रितु जायसवाल को वहां मैदान में क्या क्यों उतारा, लड़ाई कितनी दिलचस्प होने वाली?
देखिए, वो सीट महिला की थी, रमा देवी सिटिंग एमपी हैं, उनको बेटिकट कर दिया, तो वहाँ वो सीट के बाद वो सीट बीजेपी ने जदयू के हवाले कर दी।
हम्म, हम्म, हम्म,
लवली आनंद जो एक्स एमपी हैं और उनके पति एक आईएएस की के हत्या आरोपी हैं, हत्याकांड में वो। अब एक तरफ ये हैं, दूसरी तरफ एक आईएएस की पत्नी, आईएएस रहे हैं उनकी रितु जायसवाल के हस्बैंड अरुण कुमार सिंह, उनकी वो पत्नी है और वो खुद भी एक मुखिया के रूप में एक बड़ी छवि बनाई, राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा हुई थी।
हम्म, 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 हम्म,
तो बड़ा तेज तर्रार महिला हैं। और वो ठीक ही आपने कहा कि वहाँ दो महिला उम्मीदवारों के बीच ये चुनावी जंग देखने को मिलेगा, बड़ा दिलचस्प होगा।
हम्म, हम्म,
और जो क्षेत्र का सामाजिक समीकरण है, आपने ठीक ही कहा कि रामा सिंह जो एक्स एमपी हैं वो चाहते थे वहाँ से रहना, वो वहाँ से भी चाहते थे और नहीं बात बनती तो वो वैशाली से भी चाहते थे।
वैशाली से भी। हम्म,
और वैशाली में तो बाजी मार ली मुन्ना शुक्ला ने।
हम्म,
इसलिए जो शिवहर की सीट है इस बार का सचमुच में रमा देवी के बिकट बेटिकट होने के बाद अब तो मुझे लगता है कि लालू प्रसाद ने एक इस समझ से भी रितु जायसवाल को कैंडिडेट बनाया है कि वैश्य मतदाता
हम्म, हम्म,
में कहीं ना कहीं वो भाजपा की पैठ होती है, वैश्य मतदाता भाजपा की तरफ मुखातिब होते हैं, इससे मुस्लिम वोट एंटी बीजेपी होता है।
हम्म,
तो इसी को साधने के लिए, वैश्य मतदाताओं को साधने के लिए ये रितु जायसवाल को वहाँ कैंडिडेट बनाया गया है और इसका असर निश्चित रूप से
हम्म, हम्म, हम्म,
देखने को मिल सकता है।
हम्म,
तो शिवहर सीट के लिए जो चुनाव है, दो महिला उम्मीदवारों के बीच का ये चुनावी संग्राम, ये सीट भी हॉट सीट बन गई है एक तरह से कहिए।
हम्म। वहां से बीजेपी से रमा देवी सांसद हुआ करती थी, रमा देवी भी वैश्य समाज से आती हैं, उनका पत्ता कट गया। तो क्या वैश्य समाज मतलब रमा देवी के जो वोटर्स है, क्या वो राजद की तरफ भी शिफ्ट हो सकते हैं जो कि पहले भाजपा के वोटर थे?
नहीं, वोटर क्यों कहते हैं आप, ये कहिए कि जो वैश्य समाज है, वैश्य समुदाय है, तो नेचुरल है कि रमा देवी के भी टिकट होने से रमा देवी का भी वहाँ एक जाना पहचाना नाम था और दो बार एमपी रह चुकी थी, बिहार में मंत्री थी और उनके पति ब्रिज बिहारी प्रसाद बिहार में मंत्री थे, तो रमा देवी के भी टिकट होने से जो बैस मतदाताओं में, तो जब बैस को आपने टिकट दिया नहीं, आपने सीट हवाले कर दी जदी को, और वहाँ राजपूत जात से हैं आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद, तो इसका तो कहीं ना कहीं बैस मतदाताओं में कोई खुशी थोड़े होगी, ये समझा जा सकता है।
हम्म, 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 हम्म,
और राजद ने उसी को साधने के लिए बैस ही जाति से रितु जायसवाल को मैदान में उतार दिया है, तो ये तो कहीं लाभ तो इसका ये इसका लाभ मिलेगा, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता।
इसका खामियाजा जदयू को और भाजपा को भुगतना पड़ सकता है।
नहीं, हम फिर आपसे कहते हैं, अब ये राजद का कैंडिडेट वैश्य है तो राजद ने इसी कैलकुलेशन से कैंडिडेट बनाया होगा। तो ये कोई जाति विशेष कहीं जब उसका खुद उसे समुदाय का व्यक्ति कैंडिडेट होता है तो उसकी पहली पसंद हो जाता है, ये आमतौर पर देखने को मिलता है। ठीक है, ये चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम, चेहरा और काम पर लड़ा जा रहा है, लेकिन क्षेत्र क्षेत्र विशेष की जो सामाजिक बनावट होती है, और बिहार तो इसके लिए खास चर्चा वाला प्रदेश है। यहाँ सब कुछ कहिए, एक तरफ बेरासी परसेंट हिंदू और अठारह परसेंट मुस्लिम, तो नरेंद्र मोदी का दस साल का कामकाज, और फिर जो दो धारा है बिहार में, लालू विरोध लालू समर्थन, नरेंद्र मोदी का विरोध नरेंद्र मोदी का समर्थन, तो रीति जायसवाल तो कहीं ना कहीं उसका भी लाभ एक पिछड़ी जाति का भी अगले पिछड़ों की नीति। लालू प्रसाद ने इस चुनाव में भरसक कंस्टिट्यूंसी में जो कैंडिडेट खुद दिया है या सहयोगी दल के जो कैंडिडेट हैं उसमें कहीं ना कहीं जो यहाँ पैंसठ परसेंट पिछड़ों की आबादी है, अति चौंतीस परसेंट अति पिछड़ी जातियाँ हैं, सत्ताईस परसेंट हैं पिछड़ी जाति, तो जो कैंडिडेट बनाया है वो, और फिर एम वाई को विस्तार देने की भी कोशिश की है कि उसमें यादव और मुस्लिम के अलावा भी दूसरी जाति को जोड़ें, तो चाहे मुकेश सहनी को साथ करना, रितु जायसवाल को कैंडिडेट बनाना, ये सब इसी सोच का फल मुझे दिखता है लालू प्रसाद ने किया है। और जिस पार्टी को लोकसभा के पिछले चुनाव में एक भी सीट नहीं मिली थी, तो भरसक कोशिश करेगी अपनी वो मजबूत चुनौती देने की, अपनी जगह बनाने की। तो आज मुझे लगता है कि इस चुनाव में फिर मैं ये बात को दोहराता हूँ आपके सामने कि जो एनडीए ने पिछले चुनाव में उनचालीस सीटें जीती थी, उस उनचालीस सीट पर जीत बरकरार रखना उस संख्या को कठिन चुनौती है।
चलिए, तो देखिए कठिन चुनौती होगी और इसी में से शिवहर की सीट भी एनडीए के लिए कठिन चुनौती साबित हो सकती है, क्योंकि वहां से रितु जायसवाल को लालू प्रसाद यादव ने चुनावी मैदान में उतार दिया है। फिलहाल जब 4 जून को रिजल्ट सामने आएगा तो तस्वीरें साफ हो जाएंगी कि लालू प्रसाद यादव अपने प्रयोग में कितने सफल साबित हुए हैं। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।